High School Classes के यूट्यूब चैनल पे आपका फिर से स्वागत है। डियर स्टूडेंट, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे आर्टिकल्स, इसके बाद डियर स्टूडेंट प्रीपोजिशंस और इसके बाद कंजंक्शन। डियर स्टूडेंट, पिछले सालों में आए हुए सारे प्रश्न, चाहे वो आर्टिकल्स के हों, चाहे प्रीपोजिशंस के हों, चाहे कंजंक्शन के हों, मैं आपको डिटेल में बताऊंगा और साथ ही साथ सारे कॉन्सेप्ट भी बताऊंगा कि किस कंडीशन में क्या आर्टिकल लगाना है, ठीक है, क्या कंजंक्शन और कौन सा प्रीपोजिशन कब लगता है, सारा कुछ मैं इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो आपको बहुत कुछ इस वीडियो से सीखने को मिलने वाला है। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन जरूर प्रेस करें। चलिए शुरू करते हैं। डियर स्टूडेंट, हमारे सामने सबसे पहले है आर्टिकल्स के क्वेश्चन, जिसमें पहला क्वेश्चन है ही बॉट अम्ब्रेला। देखिए हमें क्या करना है, यदि आ या एन का यूज करना है, देखिएगा तो हम सबसे पहले क्या करेंगे डियर स्टूडेंट, यहाँ पे जो वर्ड है हमारे पास, जो भी नाउन प्रोनाउन है, उसका हम प्रोनाउंसिएशन देखेंगे। क्या देखेंगे? प्रोनाउंसिएशन, या आप साउंड भी बोल सकते हैं। अम्ब्रेला, अम्ब्रेला को हम कैसे लिखेंगे? अम्ब्रेला को हम आ से स्टार्ट करेंगे, आ पहले आएगा, ठीक है। इसका मतलब क्या आ रहा है हमारे पास? हमारे पास वावेल साउंड आ रहा है। तो डियर स्टूडेंट याद रखिएगा, यदि वावेल साउंड आ रहा है तो वावेल साउंड के पहले हमें एन आर्टिकल लगाना है। क्या लगाना है डियर स्टूडेंट? एन आर्टिकल लगाना है। और यदि यहाँ पे व्यंजन साउंड आ रहा है, मतलब कॉन्सोनेंट साउंड आ रहा है, तो आर्टिकल लगाना है। जैसे ही बॉट अम्ब्रेला, अम्ब्रेला को हम आ से लिखेंगे, मतलब वावेल साउंड, वावेल साउंड दिख गया मतलब हमें एन आर्टिकल लगाना है, तो एन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न है ही ईट्स एप्पल, मतलब वह एप्पल खाता है। समझिए एप्पल हम कैसे लिखेंगे? एप्पल में भी क्या आएगा डियर स्टूडेंट? एप्पल में ए आएगा, मतलब वावेल साउंड आ रहा है। वावेल साउंड दिख गया मतलब क्या लगाना है हमें? एन आर्टिकल लगाना है, तो एन एप्पल हो जाएगा, ठीक है। अगला देखिए, my uncle is in bank, मेरे अंकल जो है बैंक में हैं, ठीक है, एक बैंक में है। तो देखिए बैंक कैसा लिखेंगे, बा से इसका प्रोनाउंसिएशन हो रहा है, ठीक है, उच्चारण हो रहा है, मतलब कॉन्सोनेंट साउंड आ रहा है, तो कॉन्सोनेंट साउंड के पहले हमेशा आर्टिकल लगाना है, तो आ हो जाएगा। माई अंकल इज इन, ठीक है, क्या हो जाएगा? आ बैंक, ठीक है, एन नहीं लगाना है, आ बैंक हो जाएगा। अगला है I gave him one rupee note, मैंने उसे एक रुपए का नोट दिया। तो वन कैसे लिखेंगे? वन ऐसे लिखेंगे ना, मतलब कौन सा साउंड आ रहा है? कॉन्सोनेंट साउंड आ रहा है। कॉन्सोनेंट साउंड दिख गया मतलब आपको आर्टिकल लगाना है, ठीक है। अगला देखिए, ही इज इंजीनियर, इंजीनियर में ई आ रहा है, ई क्या है? वावेल है ना, स्वर है, मतलब हमें कौन सा आर्टिकल लगाना है? एन आर्टिकल लगाना है।
ठीक है। फिर देखिए French is easy language, easy कैसे लिखेंगे, ई से स्टार्ट करेंगे तो ई आ रहा है मतलब कौन सा आर्टिकल लगाना है, एन लगाना है, एन इजी लैंग्वेज। ठीक है, अब देखिए अगले आर्टिकल पे चलते हैं, क्या लिखा हुआ है, Sun rises in the east. देखिए डियर स्टूडेंट, यदि किसी प्लेनेट की बात हो, ठीक है, या किसी स्टार की बात हो, या किसी धार्मिक ग्रंथ की बात हो, या नदियों की बात हो, उस कंडीशन में हमेशा क्या लगाते हैं हम, द आर्टिकल लगाते हैं। तो क्या हो जाएगा, the sun rises in the east, सूर्य पूर्व में उगता है। तो इस तरह से आपका हो जाएगा। अगला है ऑनेस्टी इज। देखिए जब भी आपके सामने कोई कहावत हो या आपको सुपरलेटिव डिग्री दिख जाए, जैसे बेस्ट क्या है आपका सुपरलेटिव डिग्री है, तो सुपरलेटिव डिग्री के पहले भी हमेशा द आर्टिकल लगता है, याद रखिएगा। तो honesty is the best policy ये हो जाएगा। अगला देखिए क्या लिखा हुआ है, इंग्लिश इज, इंग्लिश है, ठीक है, इजी लैंग्वेज। फिर से आपको ई दिख गया, मतलब कौन सा आर्टिकल लगाना है, एन आर्टिकल लगाना है। केवल आपको साउंड देखना है, यदि वावेल साउंड आ रहा है मतलब एन आर्टिकल, और यदि कॉन्सोनेंट साउंड आ रहा है तो आर्टिकल लगाना है। ठीक है, अगला क्वेश्चन आपके सामने है, यमुना इज हॉली रिवर, मतलब यमुना जो है पवित्र नदी है। देखिए यदि नदियों का नाम आ रहा है ना, गंगा यमुना नर्मदा, तो आपको हमेशा द आर्टिकल लगाना है। तो क्या हो जाएगा, the Yamuna is holy river. फिर all best for your exam, ठीक है, तो देखिए फिर आपको सुपरलेटिव डिग्री दिख गया, बेस्ट दिख गया, मतलब आपको क्या लगा देना है, द लगा देना है। तो all the best for your exam. Article से एक से दो क्वेश्चन आपके एग्जाम में डेफिनेटली आते हैं, हर वर्ष आते हैं, तो इसको जरूर प्रिपेयर कर लीजिए। चलते हैं अगले टॉपिक पे डियर स्टूडेंट। अगला टॉपिक हमारे सामने है, आप देख सकते हैं क्या लिखा हुआ है, प्रीपोजिशंस। इन सेंटेंस में हमें प्रीपोजिशंस का यूज करना है, कौन सा करेक्ट प्रीपोजिशन लगेगा। जैसे देखिए अगला सेंटेंस क्या है हमारे सामने, आई राइट, मैं लिखता हूँ पेन। ठीक है, देखिए जब हम किसी टूल्स का यूज करते हैं, पेन का, पेंसिल का, या हम कुछ काटें चाकू से, तो उस कंडीशन में हमेशा विद प्रीपोजिशन का यूज होता है जब हम किसी टूल्स का यूज करें। तो I write with a pen, ठीक है, विद पेन क्या हो जाएगा आपके सामने, विद करेक्ट आंसर हो जाएगा। आई होप आपको समझ में आया होगा। तो यहाँ पे पेन की जगह हम पेंसिल होता, नाइफ होता, तब भी आपको क्या लगाना होता, विद लगाना होता। ठीक है, अगला है girls are playing the garden, लड़कियाँ जो है मैदान में खेल रही हैं। तो मे सेंस के लिए डियर स्टूडेंट आपको हमेशा इन लगाना है, कौन सा प्रीपोजिशन, इन। तो क्या हो जाएगा, girls are playing in the garden, आपको इन लगाना है। ठीक है, अगला प्रश्न है Sweets are distributed the children, मतलब मिठाइयों को जो है बच्चों के बीच में बांट दो। तो याद रखिएगा जब यहाँ पे दो व्यक्तियों को बांटने की बात आती हो तो हमेशा बिटवीन लगता है, और यदि दो से अधिक व्यक्ति हैं, ठीक है, वहां पे क्या लगता है, एमंग लगता है। ठीक है, तो देखिएगा, समझिए, sweets are distributed the children, बच्चों में मिठाइयाँ बांटनी है, कई सारे बच्चे हैं ना, तो यहाँ पे क्या लगेगा डियर स्टूडेंट, एमंग आपका सही जवाब हो जाएगा। ठीक है, the villagers are afraid lion, मतलब गांव वाले जो हैं शेर से डरे हुए हैं। तो जब भी डर, डरने की बात आए, अफ्रेड वर्ड आपको दिख जाए, ठीक है, वहां पे आपको ऑफ प्रीपोजिशन लगाना है। कौन सा preposition dear student, of preposition लगाना है। ठीक है, अगला है आप लोग के सामने क्या लिखा हुआ dear student, mister Das goes. ठीक है, अब देखिए जब भी हमें किसी वाहन का नाम दिख जाए, बस, ट्रेन, हवाई जहाज, वहां पे हमेशा बाय प्रीपोजिशन लगता है। तो मिस्टर शर्मा जाते हैं बाय बस, आपको क्या लगा देना है, बाय लगा देना है। अगला प्रश्न है, देखिए क्या लिखा हुआ है आप, आपके सामने, ही डेड कैंसर, मतलब वह कैंसर से मर गया। तो याद रखिएगा डियर स्टूडेंट, जब किसी बीमारी से किसी की मृत्यु हो जाए वहां पे हमेशा ऑफ प्रीपोजिशन लगाना है। क्या लगाना है, ऑफ। कौन सा प्रीपोजिशन डियर स्टूडेंट, ऑफ। ठीक है, अगला सेंटेंस है मंडे कम्स, मतलब सोमवार आता है संडे के पहले। देखिए संडे के पहले आता है कि बाद में, ठीक है, तो आपको पता है पहले संडे आता है फिर मंडे आता है, मतलब संडे के बाद मंडे आता है, तो बाद के सेंस में आफ्टर और पहले के सेंस में बिफोर। तो सोमवार जो है रविवार के बाद आता है, तो आपको क्या लगाना है, आफ्टर लगाना है, मंडे कम्स आफ्टर संडे। ठीक है, अगला है सी जम्प्ड पॉन्ड। देखिए जब कहीं पे कूदने की बात हो, चाहे नदी पे कूदने की, तालाब पे, जैसे सेंटेंस आता है मेढक कुएं में गिर गया, the frog fell into the river, वहां पे हमेशा इनटू का यूज होता है। किस प्रीपोजिशन का, इनटू प्रीपोजिशन का। तो सी जम्प्ड इनटू पॉन्ड, ठीक है, क्या लगा देना आपको, इनटू लगा देना है। अगला है what is the time your watch, मतलब आपके घड़ी के अकॉर्डिंग समय क्या है। तो जब भी आप किसी से समय पूछते हैं ना और घड़ी का जिक्र आ जाए, वहां पे हमेशा बाय लगाया जाता है, what is the time by your watch. ठीक है, ही गोज, यहाँ पे आपके सामने ऑप्शन नहीं है तो आपको टू लिख लेना है, ठीक है, इन टू लिख लेना है और ऑन टू लिख लेना है। तो देखिए जब कहीं जाने की बात होती है सिंपल आपको टू लगाना होता है। तो ही गोज टू स्कूल, वह स्कूल जाता है। तो डियर स्टूडेंट ये प्रीपोजिशन वेरी इंपॉर्टेंट है और आपके एग्जाम पे हमेशा आते हैं, तो इन प्रीपोजिशन को आप अच्छे तरह से तैयार कर लीजिएगा। ठीक है, इसके बाद हम बात करते हैं कंजंक्शन।
तो कंजंक्शन के कुछ क्वेश्चन हमारे सामने हैं जो आपके प्रीवियस ईयर एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। क्या लिखा, लिखा हुआ है, लुक यू लीप, तो यहाँ पे हमेशा बिफोर लगता है dear student, look before you leap, ठीक है। अगला है work hard you will fail, मतलब कठिन काम करो नहीं तो फेल हो जाओगे, तो नहीं तो के सेंस में हमेशा और लगाना है, तो आपको और लगा देना है। अगला क्वेश्चन है Poonam Anshu are dancing, Poonam और अंशु क्या कर रही हैं, डांस कर रही हैं, तो एंड लगेगा यहाँ पे आपके सामने। अगला है आई मिस्ड द बस, ठीक है, आई रीच्ड लेट, मैंने बस मिस कर दिया क्योंकि मैं लेट पहुंचा, तो आपको क्या लगाना है, बिकॉज लगाना है, ठीक है। अगला है you have been playing here morning, ठीक है, सिंस या फॉर लगाना है जब भी आपको निश्चित समय दिया हो, जैसे सुबह से खेल रहा हो, सुबह से, शाम से, रात से, दोपहर से, तो हमेशा सिंस लगाना है, ठीक है। और यदि पीरियड ऑफ टाइम दिया हो, दो घंटे से, दो मिनट से, दो दिन से, तो हमेशा फॉर लगाना है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, सिंस। अगला है the train had arrived we reached the station, मतलब ट्रेन जो है हमारे पहुंचने से पहले पहुंच चुकी थी, तो क्या हो जाएगा आपके सामने, बिफोर हो जाएगा। तो डियर स्टूडेंट, ये सारे वीवीआई क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए, इनको अच्छे से तैयार कर लीजिएगा, आपके एग्जाम में जरूर पाँच से छः नंबर का देखने को मिलेगा। चैनल पे पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और दोस्तों के साथ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।